फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं Tata Power की और साथ में हम बात करेंगे adani power की। Tata Power से निकल कर आई है दो तीन बड़ी अपडेट, उनको एक एक करके डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या Tata Power में इस समय हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। स्टॉक बहुत तेजी से आगे दौड़ चुका है, लेकिन क्या ये बहुत तेजी से रफ्तार से आगे और बढ़ सकता है या फिर ये रिवर्स होने वाला है, तो क्या संभावना बनी है Tata Power को लेकर। साथ में adani power काफी ज्यादा करेक्ट हो चुका है, फिलहाल स्टॉक आपको हंड्रेड के आसपास मिल रहा है, तो क्या इस मौके का हमें फायदा उठाना चाहिए, क्या हमें इस समय adani power में निवेश करना चाहिए। वहां से भी दो बड़ी अपडेट निकल कर आई है, उसको भी डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या ये मौका है adani power में इन्वेस्टमेंट करने का। वैसे इन्होंने जो रिजल्ट पेश किया था वहां पे हमें मायूसी हाथ लगी थी, तो क्या उस वजह से हमें निवेश से बचना चाहिए या फिर ये मौका है, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी पहले करीब वन सिक्सटी के ऊपर जाके आ चुका है, फिलहाल हंड्रेड के आसपास मिल रहा है। क्योंकि ये दोनों लंबी रेस के घोड़े आने वाले समय में तो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने वाले हैं, तो क्या इस समय हमें स्ट्रेटेजी सेट करनी चाहिए, क्या शॉर्ट टर्म के लिए निवेश किया जा सकता है या फिर लॉन्ग टर्म के निवेश के बारे में सोचना चाहिए, तो उन सारी संभावनाओं को इस वीडियो के माध्यम से तलाशेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम Tata Power की बात कर लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ 230 पर, यही दिन भर की हाई है, लो है 226 का और एंड में 229 पर करीब 0.59% अप पर इसने क्लोजिंग दी है। आज बाजार में काफ़ी ज़्यादा दबाव था और इसका असर हमें देखने को मिला क्योंकि पॉजिटिव न्यूज़ काफ़ी थी, उसके बावजूद भी स्टॉक में कोई बड़ी तेज़ी देखने को नहीं मिली। एक बार इसके वॉल्यूम को देख लेते हैं। पिछले एक महीने पहले इसका 14 करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 9 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, कल इसका 10 करोड़ का वॉल्यूम था, आज वॉल्यूम में कमी है, 5 करोड़ का वॉल्यूम हुआ है। अगर हम इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो फिफ्टी टू रुपीज़ इसका 52 वीक का लो है और इसका हाई 267 का है। फिलहाल स्टॉक 228 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, लेकिन अभी भी स्टॉक काफ़ी दबाव में है क्योंकि बड़ी तेज़ी ऑलरेडी इसमें बनी है। स्टॉक 100 से दौड़ते हुए यहाँ तक पहुँचा है। जो तेज़ी के वजह जो बन रही है स्टॉक में क्यों हमें बाय करना चाहिए, इसके पीछे है बहुत सारी पॉजिटिव वजह। तो Tata Power एक मजबूत बिल्डर बन के उभरे हैं यूपी पावर ट्रांसमिशन कंपनी के लिए, जहां पे इन्होंने 3000 करोड़ रुपीस की अपनी बोली लगाई है और ये इनकी जो है मजबूत दावेदारी पेश कर रहे हैं। इसमें Tata Power ने अपनी बोली सबमिट कर दी है 30 अक्टूबर को और इसके अलावा जो है इसमें अदानी ग्रुप की तरफ से भी बोली लगाई गई है, अनिल अग्रवाल की जो कंपनी स्टरलाइट है उन्होंने भी बोली लगाई है, power grid corporation of India ने भी बोली लगाई है, आरईसी पावर ने भी लगाई है। लेकिन जो बोली के इसमें जो दावेदार मजबूत प्रबल जो उभर के आए वो है Tata Power. Tata Power की जो बोली है वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव है और जिसके दम पे ये लग रहा है कि ये जो बोली है Tata Power जीत सकती है और ये कंपनी इनके नाम पे हो सकती है। तो लगातार बहुत सारे बिजनेस एक्वायर करने की कोशिश कर रही है Tata Power और जिससे एक बात समझ में आ रही है कि Tata Power का बिजनेस लगातार बढ़ रहा है, यानी वो एक तरफ ग्रीन एनर्जी के बिजनेस में भी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और अपना जो पुराना बिजनेस है उसको भी तेज़ी से आगे बढ़ा रहा है, जिससे लग रहा है कि इस समय हमें इस Tata Power के स्टॉक में निवेश किया जा सकता है। लंबी रेस का ये घोड़ा बन के उभर रहा है। दूसरी तरफ फ्रेंड्स Tata Power का प्लान है अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट को बढ़ाना, यानी आने वाले नेक्स्ट फ्यू क्वार्टर में अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट को बढ़ाने वाले। प्रवीर सिन्हा है इनके एमडी, उनकी तरफ से कहा गया है कि हम अपने टैरिफ में बढ़ोतरी कर सकते हैं और साथ में जो हमारा मुंद्रा जो पोर्ट है वहाँ से भी हम अपने बिजनेस में बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो Tata Power ने अपनी दिशा तय कर दी है, कंपनी को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में लाना है, कर्ज को कम करना है और अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना है। ग्रीन एनर्जी के बिजनेस की तरफ वो आगे उनके कदम बढ़ रहे, साथ में वो ईवी चार्जिंग के बिजनेस में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे। तो जो रिपोर्ट निकल कर आ रही है कि एचएफसीएल के साथ में जो इन्होंने बिजनेस टाइप किया हुआ था वहाँ पे अब वो तेज़ी से आगे बढ़ने लगे। फ्रेंड्स, जुलाई में इन्होंने अपने बिजनेस पार्टनरशिप की अनाउंसमेंट की थी एचपीसीएल के साथ में Tata Power ने, और अब इस लास्ट वीक अक्टूबर के Tata Power की तरफ से कहा गया है कि हमने वन थाउजेंड जो है अपने ईवी चार्जिंग स्टेशन इस्टाब्लिश कर लिए है और अब एचपीसीएल के साथ में और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। और एचपीसीएल का जो प्लान है 500 ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाने करीब 100 सिटीज़ के अंदर, और वो लगातार इस कदम में आगे बढ़ रहे हैं। और उनका जो प्लान है वो 5000 रिटेल आउटलेट पे अपना चार्जिंग स्टेशन लगाने का है एचपीसीएल का आने वाले चार साल में। तो ये दोनों के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसके माध्यम से एचपीसीएल और Tata Power बहुत तेज़ी से इस बिजनेस में आगे बढ़ सकते हैं। तो एक लगातार अच्छे पॉजिटिव निर्णय लिए जा रहे हैं, उसके दम पे कह सकते हैं कि Tata Power में इस समय निवेश करना चाहिए। आने वाले समय का बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है। फ्रेंड्स, आने वाले दो साल में 500 को क्रॉस करता हुआ दिखाई देगा और अगर आपका नजरिया पाँच साल का है तो ये वन थाउजेंड को भी क्रॉस करेगा, तो निवेश बिल्कुल करना चाहिए। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 225 पर इसको फर्स्ट सपोर्ट है, जो सेकंड सपोर्ट है वो 222 का है और नीचे स्टॉक गया तो फिर 217 तक जा सकता है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहे हैं 233 का फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट 238 का है और थर्ड टारगेट इसका 241 का है। तो बिल्कुल निवेश करें, ये स्टॉक आपको मालामाल कर सकता है। परंतु इस समय बाजार में करेक्शन का भी संभावना बन रही है, तो आप निवेश बड़ी मात्रा में न करें, लिमिटेड मात्रा में करें, थोड़ा थोड़ा करके करें। जैसे करेक्शन आएगा तो आप निचले लेवल से भी उसमें खरीदारी करके अपना एवरेज नीचे ला सकते हैं, ये सोच लें। अब चलेंगे हम adani power की तरफ। स्टॉक ओपन हुआ 104 पर, यही दिन भर की आई है, लो है 101 का और अंत में 103 पर करीब 0.86% डाउन पर इसने क्लोजिंग दी है। अगर इसके वॉल्यूम की बात करें तो पिछले एक महीने पहले इसका वन करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 46 लाख का वॉल्यूम होता, कल इसका शानदार वॉल्यूम होता करीब टू करोड़ का, लेकिन आज वॉल्यूम काफ़ी कम है, 34 लाख का वॉल्यूम हुआ है। और थर्टी फाइव रुपीज़ इसका फिफ्टी रुपीज़ का लो है, वन हंड्रेड सिक्सटी सिक्स इसका फिफ्टी रुपीज़ का हाई है और फिलहाल स्टॉक वन हंड्रेड थ्री पर मिल रहा है। काफ़ी ज़्यादा स्टॉक करेक्ट हो चुका है। और फ्रेंड्स, adani power को अप्रूवल मिल चुका है, जो उन्होंने 1200 मेगावाट पावर प्लांट जो सिंगरौली मध्य प्रदेश में है उसको एक्वायर करने का उनका जो कोशिश थी वो पूरी हो चुकी है, यानी उनको अब उसकी परमिशन मिल चुकी है, उनके प्लान को अप्रूवल कर दिया गया है। तो इसके माध्यम से अब वो मध्य प्रदेश के करीब 1200 मेगावाट के थर्मल पावर प्लांट के ऊपर अब उनका पूरी तरह से कब्जा हो जाएगा और उनके बिजनेस में बढ़ोतरी होगी। तो ये इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी प्रक्रिया के तहत इनको कंपनी मिली है और जिसकी वजह से इनके बिजनेस में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ोतरी हमें देखने को मिल सकती है। दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज निकल कर आई है adani power की तरफ से। adani power ने कहा है कि हमने मुंबई के लिए करीब 30% जो बिजली की जो खपत है उसको रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स के माध्यम से पूरा किया है। तो एक बहुत बड़ा इनके लिए कदम है और धीरे धीरे वो इसके आगे बढ़ रहे हैं और उनका जो सपना है कि इसको बढ़ा के हमें 60% तक लेके जाना है 2027 तक, यानी वो धीरे धीरे ग्रीन एनर्जी के माध्यम से ही सप्लाई करेंगे मुंबई को भी। तो आप समझ लो कि जो पावर के लिए जो प्रॉब्लम आ रही है, जो कोल शॉर्टेज है, उसका इफेक्ट नहीं होने वाला है और जो कंपनी ने कदम उठाया उसके माध्यम से यह स्टॉक बहुत तेज़ी से आगे बढ़ सकता है। तो बिल्कुल निवेश करना चाहिए, मौका इस समय बना हुआ है। एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 102 पर इसको फर्स्ट सपोर्ट है, जो और स्टॉक नीचे गिरा तो फिर 100 तक जा, हंड्रेड रुपीज़ तक जा सकता है। और जो थर्ड सपोर्ट है वो 99.30 का है, जो एक मजबूत 100 के सपोर्ट को तोड़ता हुआ दिखाई देगा और वहाँ से फिर गिरावट की संभावना बन जाएगी। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहा है वो है 105 का फर्स्ट टारगेट है, सेकंड टारगेट 106 का है और थर्ड टारगेट इसका 108 का है। तो फिलहाल ये संभावना बन रही है, लेकिन इस समय मौका है आपको निवेश का, निवेश करना चाहिए। ये बात भी ध्यान रखें कि इसने रिजल्ट थोड़ा आपको निगेटिव पेश किया है, लेकिन उससे मतलब ये है कि इसके कारोबार में वृद्धि आगे संभावना बन रही है। स्टॉक काफ़ी निचले लेवल पे मिल रहा है, इसका आपको फ़ायदा उठाना चाहिए, निवेश आप कर सकते हैं क्योंकि ये लंबी रेस का घोड़ा है। आने वाले समय में इसकी प्राइस भी आपको काफ़ी आगे जाती हुई दिख। अगर आपका पाँच साल का नजरिया है तो बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करें, ये स्टॉक भी आपको वन थाउजेंड तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और फिलहाल जो संभावना बन रही है उसके हिसाब से कंपनी बहुत तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है और इसका नतीजा हमें आने वाले क्वार्टर रिजल्ट में देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल निवेश करना चाहिए, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.